देख लिया रिजल्ट। ये रिजल्ट है castor oil लगाने के बाद का दोस्तों। मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि आप जब भी कोई होम रेमेडी ट्राई करें, पॉजिटिव होके किया करो, रिजल्ट बहुत अच्छे और बेहतरीन मिलते हैं। मैं मानती हूँ कि castor oil थोड़ा स्टिकी होता है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि उसके रिजल्ट अच्छे नहीं होते हैं। बहुत बेहतरीन लाभ देता है, बालों के लिए अच्छा होता है। बस पॉजिटिव और ऑयल सूट करने की बात होती है। Castor oil यानी arandi ka tel. तो आज का वीडियो इसी पे ही आधारित है। आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से आप castor oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, arandi ka tel बहुत सारे सौंदर्य प्रसाधनों में इस्तेमाल होता है, खास करके जब एड़ियां फट जाती हैं, होंठ फट जाते हैं तो उसका इस्तेमाल किया जाता है, हम सब जानते हैं। ठीक वैसे ही पेट संबंधी कोई परेशानी होती है तब भी castor oil याद आता है दोस्तों। कब्ज वगैरह ठीक करने के लिए castor oil बहुत अच्छा होता है। बढ़ते हैं दोस्तों अपने वीडियो की तरफ। आज आपके लिए है सिंपल सिंपल चीज़ें। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो आज मैं आपको तीन डिफरेंट तरह से बताऊंगी castor oil किस तरह से आपने लगाना है, किस टाइप के बालों के लिए किस तरह से बेहतरीन रिजल्ट देगा, किन चीज़ों का आपने ध्यान रखना। उससे पहले मैं बता दूं कि castor oil का इस्तेमाल हर अवस्था में हम कर सकते हैं। Castor oil अगर सही रिजल्ट आप चाहते हैं तो तीनों होम रेमेडी जो मैं बताने वाली हूँ, कम से कम कोई भी एक होम रेमेडी दो बार ट्राई करें हफ्ते में, तभी आपको रिजल्ट बेहतरीन मिलेंगे। तीसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको बताने वाली हूँ वो ये है कि वीडियो को पूरा देखा करो, ध्यान से देखा करो। आधी इन्फॉर्मेशन आप छोड़ देते हैं, आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन के साथ जब हम होम रेमेडी ट्राई करते हैं तो रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते हैं, हमारी मतलब एक्सपेक्टेशन के हिसाब से रिजल्ट्स नहीं आते। तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है मोनिका और चैनल का नाम है Kudrat Care. ये उन लोगों के लिए जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, जो मुझे शुरू से जानते हैं उनको सब पता है। तो जो नए हैं, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट से सब्सक्राइब का बटन दबाएं। रेड कलर की पट्टी है, कोई पैसा नहीं लगता है। बस आप जब सब्सक्राइब करते हैं, आप जब लाइक करते हैं वीडियो, कमेंट करते हैं, हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि नए नए वीडियो जब मैं बनाती हूँ वो आप मिस ना करें। फटाफट से आप मेरे वीडियोस देख लें। तो दोस्तों, castor oil यानी arandi ka tel जो होता है, सबसे पहला फायदा है गंजेपन की समस्या को ठीक करने के लिए ये बहुत अच्छा, हेयर रीग्रो करने के लिए बेहतरीन काम करता है ये। आपने अपने हेयर लाइन जो होते हैं, जहां जहां से बाल पीछे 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 जाना शुरू हो जाते हैं, वहां आपने इसकी थिक लेयर लगा के छोड़ देना है। आप इसको ओवरनाइट यानी पूरी रात लगा के रख सकते हैं, इसमें कोई मनाही नहीं है दोस्तों।
हेयर लाइन के जो बाल होते हैं, ये वाला एरिया बाल पीछे आते हैं, यहाँ से टकलू भी आ जाता है, तो उस एरिया में भी मोटी लेयर आप लगा सकते हैं। ये बात सच है कि castor oil थोड़ा थिक प्रवृत्ति का होता है, थोड़ा ऐसा स्टिकी होता है, तो हम पूरे बालों में उसको नहीं लगा सकते हैं। मैं लगा लेती हूँ, लेकिन कुछ लोगों को परेशानी होती है, तो आप जो प्रभावित एरिया से वहीं लगाएं, लेकिन पूरी रात लगा के रखें। दूसरा, अगर आपको लगता है कि आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं, तब castor oil बहुत अच्छे से काम करता है दोस्तों। जैसा कि शुरू में मैंने आपको बताया कि बालों को रीग्रो करने के लिए बहुत ही बेहतरीन काम करता है। अगर आपके बाल झड़ने की समस्या है आपको, तो आपने क्या करना है, बादाम के तेल के साथ मिक्स करके इसको अपने पूरे स्कैल्प में आप लगाएं। एक चम्मच castor oil लें और तीन चम्मच बादाम का तेल लें, मिक्स करके अच्छे से जड़ों में लगाएं, पूरे बालों में लगाने की आवश्यकता आपको नहीं है। आप जड़ों में ही लगा लेंगे तो आपका 80-90% काम हो जाएगा दोस्तों। इससे आपके बाल झड़ना तो कम होंगे, साथ ही साथ मजबूत भी बनेंगे। आपके जो नए बाल जो आएंगे वो काफ़ी हेल्दी होंगे, ताकतवर होंगे, तो वो इतनी जल्दी मतलब झड़ेंगे नहीं दोस्तों। आपको शायद याद होगा, मैंने एक और वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि castor oil और बादाम के तेल का मिश्रण अगर हम हाथों की हथेली, पैरों के तलवे और नाभि में लगाते हैं तो हमारे शरीर से खुश्की ठीक हो जाती है। वैसे भी castor oil का इस्तेमाल सौंदर्य प्रसाधनों में होता है, उसके साथ साथ पेट संबंधी जब समस्या होती है तब भी castor oil का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक वैसे ही बादाम के तेल में बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन्स और बहुत ऐसे अच्छे अच्छे तत्व होते हैं जो हमारे शरीर को हेल्दी रखने के लिए बहुत अच्छे होते हैं दोस्तों। तो बादाम के तेल का नियमित रूप से अगर हम सेवन भी करते हैं तब भी हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक होता है। अगर आपको बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ने की और ड्राइनेस की समस्या है, इवन त्वचा में भी आपके बहुत ही ड्राइनेस रहती है, तो रात को सोने से पहले आधा चम्मच castor oil और एक चम्मच बादाम का तेल अगर आप पी सकते हैं तो आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होगा। अगर आप किसी भी तरह की कोई मेडिकेशन पे हैं या कोई दवाई ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें दोस्तों। तीसरा तरीका है दोस्तों, अगर आपके बालों में dandruff भी है, बाल झाड़ू जैसे हैं, दो मुँहे भी हैं, तब आपने क्या करना है, castor oil लेना है, एक चम्मच, तीन चम्मच आप बादाम का तेल लेंगे, उसमें आधा चम्मच आप मिक्स करेंगे शहद दोस्तों। एक चम्मच castor oil और आधा चम्मच शहद, ये एक बार के बालों के लिए सफिशिएंट है। जो बादाम का तेल है उसकी मात्रा आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, उसमें कोई मनाही नहीं है दोस्तों।
आपने पूरे बालों में इस तरह से लगा लेना है दोस्तों। मैंने तीनों ही होम रेमेडी एक ही बार में ट्राई की, लेकिन आप ऐसा ना करें। आप कोई भी एक होम रेमेडी चूज कर ले जो भी आपके बालों के मुताबिक हो, आप वही लगाएं। तीनों एक साथ इकट्ठी करके ना लगा लें। या लास्ट में जो मैंने होम रेमेडी बताई कि castor oil, बादाम का तेल और हनी है, वो ही डायरेक्ट इस्तेमाल। ऐसा नहीं कि पहले castor oil लगाया, फिर castor oil और बादाम का तेल लगाया, फिर castor oil, बादाम का तेल और शहद लगाया, ऐसा कतई ना करें। अब आती है बात मुद्दे की दोस्तों। अब मुझे पता है आप बोलेंगे बहुत स्टिकी होता है, हमारे बालों में चिपक जाता है, निकलता नहीं है, बहुत पानी लगता है। तो आप एक काम करें, जब भी castor oil का इस्तेमाल करना है, आप एक भगोने में गर्म पानी करके कटोरी उसी में रखें, उसी से ही अपने बालों में लगाएं। और हो सके तो बाल धोने से पहले थोड़ी देर पाँच सात मिनट धूप में अपने बाल मतलब ऐसे बैठ जाएं थोड़ा सा, अगर पॉसिबल हो तो उससे बिल्कुल परेशानी नहीं होती। मैं तो ऐसे ही करती हूँ क्योंकि हफ्ते में दो बार मैं हेयर ऑयलिंग करती हूँ, हेयर मसाज करने के लिए। ध्यान रखिए दोस्तों, जब भी आपने castor oil का इस्तेमाल किया है, आपने पाँच से दस मिनट मसाज करनी है अपने स्कैल्प में, उससे ज़्यादा नहीं करनी है, आपके बाल बहुत टूटेंगे क्योंकि castor oil जो होता है वो स्टिकी होता है, उसकी वजह से बाल हाथ में फंसते हैं और टूटते हैं। तो हल्के से हाथों में इस तरह से लेके आपने मांग मांग निकाल के पूरे बालों में ऑयल लगाना है और उसको छोड़ देना है। कितनी देर? कम से कम दो घंटे, ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भी देर चाहें आप रख सकते हैं। इसके अलावा एक ज़रूरी बात ये भी है कि अब आप बोलेंगे इसमें तो शहद मिलाया है, अब हम कितनी देर रखें? तो भाई देखो, मतलब है आपका, मर्जी है आपकी। दो घंटे मिनिमम मैंने बोला, उसके बाद आपकी मर्जी है। धोने के लिए नॉर्मल पानी का इस्तेमाल करना है आपने, आपने ज़्यादा गर्म या ज़्यादा ठंडा पानी नहीं लेना है। शैम्पू जो भी इस्तेमाल करें वो प्रक्रिया करके करें। प्रक्रिया कैसे करनी है मुझे पता है, मैं बता तो दूंगी आपको कि मेरा वीडियो बनाया है, लेकिन आप देखेंगे नहीं, तो मैं इसी वीडियो में ऐड कर देती हूँ, आपको बता देती हूँ। प्रक्रिया करने के लिए जितना शैम्पू आपके बालों में एक बार में लगता है, आपने उतना शैम्पू एक कटोरी में ले लेना है। अच्छा, अब उसमें बहुत सारी चीज़ें और मिला सकते हैं, जैसे आप उसमें मिला सकते हैं एलोवेरा जेल एक चम्मच, या एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, या एक चम्मच सिरका। सिरका यानी विनेगर उन लोगों ने मिलाना है जिनके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हैं दोस्तों। बाकी जो है, बाकी तो सब लोग लगा सकते हैं, हर टाइप के बालों के लिए एलोवेरा भी अच्छा होता है और कॉफ़ी भी अच्छी होती है। हो गया, चलो अब मैं थक गई हूँ। <laughs> तो आपने क्या करना है, हेयर वॉश करना है माइल्ड शैम्पू के साथ, और बस ये था हमारा आज का वीडियो। अब आप जब भी castor oil यानी arandi ka tel इस्तेमाल करेंगे, अब आप कंप्लेन नहीं करेंगे, मुझे पता है। तो चलिए फिर मैं आऊँगी आपसे मिलने ऐसे ही मज़े मज़े की वीडियो के साथ। तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमेशा हेल्दी रहिए दोस्तों, और पॉजिटिव भी। Bye bye.